तो अब है टाइप फाइव के सवाल, और टाइप फाइव के सवाल क्या है? तो टाइप फाइव वस्तु के मूल्य में या किसी की आय, आय बोले तो कोई संस्था कंपनी उसकी आय, या क्षेत्रफल एरिया मतलब रेक्टेंगल आयत या स्क्वायर वर्ग कोई भी हो जिसका क्षेत्रफल हो, या बिल, बिल का मतलब है घर पे जैसा हमारे बिजली का बिल आता है वो वाला बिल को प्रभावित, ठीक है, को प्रभावित करने वाले दो कारण प्रतिशत में दे रखे हो, मतलब दो कोई रीजन हो जो इनको ऊपर नीचे करेंगे, वो वाले दो रीजन दे रखे हो, तो इस पर प्रभाव ज्ञात करना। और यहां पर लगा देता हूं मैं स्टार, एक स्टार, दो स्टार, तीन स्टार, चार स्टार और पांच स्टार। अब फाइव स्टार लगाने का मतलब आप समझ जाना कि ये सवाल आपके बहुत काम आएगा। अभी आप परसेंटेज में पढ़ रहे हो, आगे प्रॉफिट लॉस में पढ़ोगे, फिर आप एरिया टॉपिक में पढ़ोगे, मतलब ये पैटर्न आपका हर जगह काम आएगा। तो देखो बीच में लिख ही दिया मैंने एरिया क्षेत्रफल में काम आएगा आएगा। तो अब आता है कि ये सवाल ऐसा क्या है कि जो अक्सर काम आने वाला है। तो चलिए सबसे पहले लाता हूं आपको सवाल पे, सवाल क्या है। तो सबसे पहले सवाल क्या है वो लाता हूं, पहले उस सवाल को आपको समझा देता हूं, फिर आपको फॉर्मूला बताऊंगा फॉर्मूला क्या है। और बहुत सारे बच्चे जो नए हो आप सबको मैं बता दूं, पहले मैं आपको बेसिक सिखाऊंगा देन फॉर्मूला लेके आऊंगा, जिससे आप बेसिक समझो। अगर मैं आपको डायरेक्ट फॉर्मूला बता दूंगा तो आप बेसिक की तरफ ध्यान नहीं दोगे कि ये है क्या है, राइट। चलो तो अब शुरू करता हूं। सवाल क्या है, एक चिड़ियाघर है, चिड़ियाघर की टिकट दर में बीस परसेंट की कमी करने से उसके दर्शक तीस परसेंट बढ़ जाते हैं, तो बताओ इससे उसकी आय पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो सबसे पहले तो एक बेसिक चीज सोचो कि अगर चिड़ियाघर है, चिड़ियाघर की टिकट दर, अच्छा चिड़ियाघर की जगह मैं आपको और ज्यादा अच्छे से बताऊं तो चिड़ियाघर को हटा के मैं चेंज कर लेता हूं ताकि आपको अच्छे से और समझ में आ जाए कि अभी जो बॉलीवुड की हालात है, तो बॉलीवुड के हालात है मतलब उनके जो दर्शक नहीं आ रहे हैं, तो मैं यहां लिख देता हूं पीवीआर सिनेमाघर, ठीक है। तो ऐसा समझो, तो एक पीवीआर है तो उनके दर्शक नहीं आ रहे, तो वो उन्होंने क्या किया कि टिकट जो है, टिकट की रेट ही कम कर दी कि बीस परसेंट टिकट रेट कम कर दी। इससे क्या हुआ, लोगों को लगा अरे रेट कम है चलो देख के आ जाता है मूवी, तो दर्शक कितने बढ़ गए, तीस परसेंट। अब इसको मैं लाता हूं प्रैक्टिकल में कि वास्तव में कैसे होगा। अब आते हैं कि पुरानी टिकट की रेट कितनी थी, तो हमें तो नहीं पता पुरानी रेट क्या थी। तो पुरानी टिकट की रेट कितनी मान लो आप सौ रुपए, कि सौ रुपए पुराना टिकट था। अब पहले दर्शक कितने आते थे, लोग मूवी देखने कितने जाते थे वो भी हमें नहीं पता। तो मान लो सौ लोग मूवी देखने जाते थे, तो सौ रुपए का तो टिकट था और सौ लोग मूवी देखने जाते थे, तो उसके सिनेमा घर वाले की कमाई कितनी होती थी, तो सौ लोग सौ रुपए का टिकट ले रहे हैं तो उसके कमाई होती थी पहले कितने रुपए, दस हजार रुपए की इनकम हो रही थी, ठीक है। उसके बाद अब क्या किया उसने, टिकट रेट बीस परसेंट कम कर दी, तो जो सौ रुपए का टिकट था अब वो टिकट कितने का मिलने लग गया, अस्सी रुपए का।
फिर वो बोल रहा है उसके दर्शक जो है 30% बढ़ गए, तो पहले सिर्फ 100 लोग आते थे, अब 30% बढ़ गए, मतलब लोग कितने आने लग गए, 130 लोग आने लग गए। अब आते हैं कि 130 लोग आ रहे हैं और 80-80 रुपए का टिकट ले रहे हैं, तो तेरह इंटू आठ, थर्टीन एट ज़ा वन जीरो फोर और दो जीरो सात में, मतलब अब उसके पास कितना पैसा आ रहा है, 10,400 रुपए। तो पहले वो कमा रहा था कितना, 10,000, और अब कमा रहा है 10,400। तो आप देखो यहां से यहां पर उसकी इनकम कितनी बढ़ गई, तो 10,000 से 10,400 हो गई, मतलब उसकी इनकम कितनी बढ़ गई, 400 रुपए। अब 400 रुपए कहां से बढ़ी, जहां वो पहले कमा रहा था। तो पहले कितना कमा रहा था, 10,000, तो 400 रुपए इनकम बढ़ गई है 10,000 के ऊपर, और इंटू करेंगे 100, तो यहां से चार जीरो से चार जीरो कैंसिल, मतलब इस सवाल का आंसर आया 4%। मतलब सिनेमा घर वाला जो है उसकी आय पर कितना प्रभाव पड़ा, 4% का। और इस सवाल की एक पहचान है, वो है ये प्रभाव, इफेक्ट, कि कितना प्रभाव पड़ा, क्योंकि टिकट रेट कम करेगा तो पैसा कम मिलेगा, लोग ज्यादा आ जाएंगे तो पैसा वापस बढ़ जाएगा, इसलिए हमेशा पूछा जाता है क्या प्रभाव पड़ा। ये है इसका बेसिक। अब मैं आता हूं अगर ऐसा नहीं करें तो सीधा शॉर्ट तरीका क्या हो सकता है। चलो तो दो शॉर्ट तरीके हैं। पहला शॉर्ट तरीका, पुरानी रेट क्या होगी हमें कभी पता नहीं होगी, इसलिए उसको मान लेंगे हम 100%। 100% अगर वृद्धि हुई तो प्लस और चीजों में कमी हुई तो माइनस। और जो भी दो चीजें मैं आपको बोली है कि 2% कोई न कोई आएंगे, तो पहले परसेंट को नाम दे दिया ए, और दूसरा भी नहीं पता उसको भी मान लो 100%, और कमी या वृद्धि हो तो उसके साथ क्या लगा देंगे बी। तो इसका मतलब है 100 plus minus A into hundred plus minus B, और यहां ये भी परसेंटेज में है, ये भी परसेंटेज में है, तो दोनों संख्या परसेंटेज में, एक का परसेंटेज हटा दो तो नीचे कितना आ जाएगा, 100 आ जाएगा। अगर एक का परसेंट हटा दो, क्योंकि सवाल परसेंटेज वाला है, तो यहां जो इसका आंसर आएगा ना वो एक का परसेंट हटा रहा हूं मैं, तो नीचे 100 आया, तो इसका आंसर वापस किसके अंदर आएगा, परसेंटेज में आएगा। अब क्या करना है, यहां पर लास्ट में आपको क्या प्रभाव पड़ा है, तो पहले इसकी कितनी इनकम थी उसको वापस हटाना पड़ेगा, मतलब डिफरेंसेस कितना रहा है उसके लिए आपको 100% हटाना है, तो पता चल जाएगा कि यहां से क्या प्रभाव पड़ा है, कितना वेरिएशन आया। एक अगर इधर से नहीं करना चाहो तो दूसरा फॉर्मूला है कि 100 का भाग लगा दो इसमें, तो आपको एक फॉर्मूला और मिल जाएगा, plus minus A plus minus B plus minus A into B upon hundred. तो ये हो गया एक फॉर्मूला और। तो आप चाहो तो इन दोनों में से कोई भी फॉर्मूला यूज कर सकते हो, जब भी वो क्या पूछे क्या प्रभाव पड़ा है तब। तो आपके सामने दो है, अब मैं आपको दोनों सॉल्व करके बताता हूं कि कैसे, मतलब इस फॉर्मूले को यूज कैसे करना है। चलो देखो, आप दोनों फॉर्मूले यूज करके बताता हूं। तो सबसे पहले पहला फॉर्मूला यहां एरो करके बताता हूं कैसे। तो सबसे पहले देखो टिकट रेट 20% कम कर दी, तो 100 माइनस बीस, 100 माइनस बीस कितना हो गया 80।
सेकंड में क्या है, दर्शक बढ़ गए कितने, 30, तो 100 प्लस 30 मतलब हो गया 130 बटा में 100। यहां दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तेरह इंटू आठ एक सौ चार परसेंट। ये आंसर किसमें आएगा, परसेंट। क्या प्रभाव पड़ा, 100 वापस कम कर दो, तो 100 वापस कम कर दो, तो 104% में से 100 कम करो तो आंसर कितना आया, 4%। और आंसर किसका आ रहा है, प्लस का। और अगर प्लस का आ जाए तो समझ जाओ कि क्या हुई है, वृद्धि, मतलब इनकम बढ़ गई है। एक दूसरा फॉर्मूला ये कि इसको यूज करें तो कैसे करते हैं, इसमें क्या करना है, अगर वृद्धि है तो डायरेक्ट प्लस के साथ लिखोगे, अगर कमी है तो डायरेक्ट माइनस के साथ लिखोगे। तो यहां टिकट दर क्या हो रही है, 20% कम, तो माइनस का 20, ठीक है, टिकट दर 20% कम माइनस 20, और दर्शक कितने बढ़ गए, 30%, इसका मतलब प्लस का 30, तो माइनस का तो 20 और प्लस का 30। और फिर यहां क्या लिखा है, ए इंटू बी, मतलब ए का चिन्ह क्या है और बी का चिन्ह क्या है, अगर इनका गुणा होगा तो ये चिन्ह डिसाइड ये दोनों ही करेंगे। तो एक तो है माइनस का, दूसरा है प्लस का, तो प्लस और माइनस का गुणा होगा तो चिन्ह किसका आएगा, माइनस का आएगा। फिर आगे 20 इंटू तीस बटा सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसल, माइनस का 20 प्लस का 30 मतलब प्लस का 10 माइनस तीन इंटू दो छह, तो प्लस का आया कितना, 4%। इसका मतलब है इस सवाल का आंसर कितना है, 4%। और 4% किस में आ रहा है दोस्तों, तो 4% आएगा आपका प्लस में, और प्लस का मतलब क्या होता है, वृद्धि। तो अब आपके सामने इस बोर्ड पे देख लो, मैंने कितने सॉल्यूशन बता रखे हैं, 3। बिल्कुल बेसिक से करना चाहो तो ये लिखा हुआ है, ये फॉर्मूला यूज करना चाहो तो ये लिखा है, ये फॉर्मूला यूज करना चाहो तो ये लिखा है। तो आपको एक ही सवाल को 3 तरीके से बता दिया है। अब डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आपको कौन सा समझ में आता है, पहला, दूसरा या तीसरा, ये सब आपके ऊपर है।